ये हम लास्ट क्लासेस से करते आ रहे थे। इस चैप्टर के एनसीईआरटी के excercise के क्वेश्चंस किए थे हमने, पहले कुछ ऑब्जेक्टिव भी किए थे। आज ये मैं शुरू कर रहा हूँ एनसीईआरटी का जो STATES OF MATTER है उसका क्वेश्चन नंबर सेवन है ये। What will be the pressure exerted by mixture of 3.2 gram of methane. एक कंटेनर है, देखो ये मैंने पहले भी आपको कहा कि आप इस बॉक्स को जरूर बनाओ, इमेजिन करो, ड्रॉ कर लो, दिमाग में तो बहुत बाद में आएगा, पहले पेपर पर आना चाहिए। हमने मीथेन लिया 3.2 ग्राम, CH4 लिया एंड कार्बन डाइऑक्साइड लिया। कार्बन डाइऑक्साइड हमने 4.4 ग्राम लिया। दो गैसेस का मिक्सचर है ये। फ्लास्क, ये पूरा का पूरा फ्लास्क होता तो ऐसा है, फ्लास्क तो इसे कहते हैं। चलो मैंने कंटेनर में बना दिया, वॉल्यूम तो हम कैसे भी वेसल में रख लेंगे तो वैसा ही हो जाएगा। 9 डेसीमीटर क्यूब ये वॉल्यूम इसका है। मीथेन का भी यही वॉल्यूम है, कार्बन डाइऑक्साइड का भी यही वॉल्यूम, वॉल्यूम दोनों के सेम है। अब क्या करना है, प्रेशर बताना है। What will be the pressure exerted. तो दोनों का मिला करके प्रेशर होगा partial pressure of CH4 plus partial pressure of CO2, यानी total pressure P total will be equal to partial pressure of CH4 plus partial pressure of carbon dioxide. जो हम एक लॉ पढ़ते हैं पार्शियल प्रेशर वाला, गैसेस जितनी भी हैं मिक्सचर में अनरिएक्टिव, आपस में जो रिएक्शन नहीं करती उनके लिए एप्लीकेबल है ये। मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड आपस में रिएक्शन नहीं करते। अब ये जो pressure of carbon dioxide, pressure of methane मुझे करना है तो मैं CH4 लिखता हूं। अगर pressure of CH4 will be equal to, हम करते हैं क्या, PV is equal to nRT करते हैं ना, तो P is equal to N by V R T हो जाएगा, N by V R T। अब यहां गिवन है मुझे मास CH4 का, तो pressure of CH4 is equal to number of mole के लिए मुझे क्या करना होगा, mass over molar mass of methane, volume पूरा का पूरा वॉल्यूम लेना पड़ेगा 9 decimetre cube, multiplied by R multiplied by T, temperature दोनों के लिए सेम है, कांस्टेंट। ये मास CH4 का, ये मोलर मास CH4 का, ये वॉल्यूम 9 डेसीमीटर क्यूब। PCO2 मैं कर सकता हूं, PCO2 कितना होगा, यही formula PCO2 is equal to N by V R T, mass over molar mass, mass over molar mass, mass of molar mass of CO2, mass of CO2, volume RT, ये मास ऑफ मीथेन। तो P total will be equal to mass over CH4 divided by molar mass of CH4, जो भी होता होगा, कार्बन का 4 हाइड्रोजन का मिला करके मोलर मास 16 आ जाएगा। Volume multiplied by R multiplied by T plus mass of CO2, molar mass of CO2, volume of carbon dioxide, एक ही वेसल में है तो दोनों का वॉल्यूम सेम रहेगा, मल्टीप्लाइड बाय RT। कॉमन ले लो, RT by V कॉमन ले लो। मास ऑफ CH4 गिवन है 3.2 ग्राम, मोलर मास ऑफ CH4 कितना है, मोलर मास ऑफ CH4 16, कार्बन 4 हाइड्रोजन, कार्बन का 12, 4 हाइड्रोजन का 4, 12 प्लस 4 16, plus molar mass of carbon dioxide 44 है, 4.4 ये हो गया मास जो गिवन है, देखो 16 टू जार पॉइंट टू पॉइंट वन, आर की वैल्यू रखो, टी की रखो, वी की वैल्यू रख दो, प्लस पॉइंट थ्री कर दो, मल्टीप्लाइड प्लस कर दोगे जब इनको तो पॉइंट थ्री आ जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय पॉइंट थ्री कर दो। ये जो भी कैलकुलेशन हो करके आएगा हमारा आंसर ये टोटल प्रेशर होगा। कैलकुलेट करना पड़ेगा ये आपको। ठीक होगी बात, कर लोगे ये या मैं कैलकुलेशन पूरी करके बताऊं? आप लोग कर लोगे ना, या मैं कैलकुलेशन करके बताऊं पूरी? पी टोटल हमारा जो भी आएगा आंसर बता देता हूं मैं, चेक कर लेना आप लोग। आंसर जो होगा इसका सॉल्व किया होगा, आई थिंक आपने किसी ने सॉल्व किया होगा, लगभग लगभग ये टोटल प्रेशर 8.3 10 to the raise 4 pascal के पास आ जाएगा। आर की वैल्यू रखी जाएगी, कितनी रखी जाएगी आर की वैल्यू? 8.314। टेम्परेचर कितना रखोगे? 27 डिग्री सेल्सियस।
300 केल्विन।
27 डिग्री सेल्सियस का मतलब हो गया 300 केल्विन। केल्विन में रखना है। वॉल्यूम रखा जाएगा 9 डेसीमीटर क्यूब को मीटर क्यूब में बदलना पड़ेगा। 9 into 10 to the raise minus 3 metre cube. DM cube दिया हुआ है ना, ये वॉल्यूम मीटर क्यूब में कन्वर्ट करोगे। 9 into 10 to the raise minus 3 metre cube. तो जो कैलकुलेशन होगी वो ये होगी 8.314 into 300 divided by 9 into 10 to the raise minus 3 multiplied by 0.3। ये वैल्यूज जब आप कैलकुलेट कर लोगे तब हमारा आंसर यहाँ फाइनल हो जाएगा। एक क्वेश्चन ये था जो हमने सॉल्व किया। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What will be the pressure of, ये तो कर ही लिया था हमने, ये तो हो ही गया, दोबारा से आ गया ये तो क्वेश्चन।
ये अलग है। What will be the pressure of gaseous mixture when 0.5 liter of H2 at 0.8 bar and 2 liter of dioxygen at 0.7 bar are introduced in 1 liter vessel? वही लगभग पहले वाले क्वेश्चन वाली कहानी है, इसमें भी ऑलमोस्ट हमें वही करना है। हमने क्या किया, हमारे पास क्या था, 0.5 लीटर H2 था और इसका जो प्रेशर एग्जर्ट कर रहा था ये क्लोज्ड वेसल में डेफिनेटली करेगा 0.8 बार। दूसरा एक और वेसल था, ये 1 लीटर का था, इसमें था ऑक्सीजन, डाइऑक्सीजन, इसका प्रेशर एग्जर्ट हो रहा था इस वाले वेसल में कितना, 0.7, 0.7। हमने क्या किया, उठाकर इसको, नहीं ये तो गलत लिख दिया मैंने, ये है 0.8 बार एट 2 लीटर, H2 जो था 2 लीटर ऑफ डाइऑक्सीजन एट, यहाँ 2 लीटर है, ये तो सही लिखा है पहला, ये मैंने गलत लिख दिया। इन दोनों को अब क्या किया गया, 1 लीटर के बर्तन में ट्रांसफर कर दिया हमने मिक्स करके। 1 लीटर के बर्तन में जब मैं इसे ट्रांसफर कर दूँगा तो इस O2 का प्रेशर चेंज होगा, इस हाइड्रोजन का प्रेशर चेंज होगा, नया एक प्रेशर एग्जर्ट कर जाएगा। 0.5 लीटर में H2 का प्रेशर 0.8 बार था, लेकिन 1 लीटर में हाइड्रोजन का प्रेशर चेंज हो जाएगा। हम क्या कर सकते हैं इसको, सबसे पहले हम जब मिक्सचर बन जाएगा तो हाइड्रोजन का पार्शियल प्रेशर मेजरमेंट करेंगे। Partial pressure of H2 in 1 litre vessel, ये बताएंगे पहले। प्रेशर पुराना 0.8, वॉल्यूम पुराना 0.5, नया प्रेशर पता करना है, नया वॉल्यूम एक litre. P1 V1 is equal to P2 V2। Boyle's law है ये। P2 is equal to P1 over क्या आ जाएगा, P2 is equal to P1 V1 over V2। P1 है 0.8, V1 है 0.5, V2 मेरे पास है 1 लीटर। ये हमने कर लिया कैलकुलेट। अब 0.4 आ गया ना, ये 0.4, ये 0.4 बार प्रेशर है जो कि किसका है, नए सिस्टम में H2 का प्रेशर है 0.4 बार। अब नए सिस्टम में O2 का प्रेशर हम देखना चाहते हैं, फिर वही किया जाएगा, P1 V1 P2 V2 करके चेक करेंगे हम। कितना है P1 0.7, V1 कितना है 2 लीटर, P2 कितना है चेक करना है, V2 कितना है 1 लीटर। जब चेक किया जाएगा P1 V1 is equal to P2 V2, P2 बताना है मुझे, will be equal to P1 V1 over V2, V2 1 litre है, P1 0.7 है, V1 2 है, V2 1 है, 1.4 बार आ गया। प्रेशर ऑफ O2 जब 1 लीटर में हम इसे ट्रांसफर कर देते हैं तो आ जाता है नया प्रेशर 1.4। वॉल्यूम आधा किया, देखो वैसे भी देख लो सीधा सा, वॉल्यूम आधा किया प्रेशर दुगना हो गया।
वॉल्यूम दो गुना किया, प्रेशर आधा हो गया, पॉइंट फोर। बॉयल्स लॉ तो वैसे भी अप्लाई हो रहा है आइडियल गैसेस मान करके, इनवर्सली रिलेटेड होता है ना, वैसे सोचो। अब इन दोनों को मुझे ऐड करना है, ये और ये। नया pressure P total will be equal to pressure of hydrogen in 1 liter vessel plus pressure of oxygen in 1 liter vessel. 0.4 plus 1.4 bar, answer 1.8 bar होगा। एक क्वेश्चन ये बड़ा सिंपल हो सकता है, आसान है, कोई बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। Density of gas is found to be 5.46 gram per decimeter cube. मतलब अगर मैं एक डेसीमीटर क्यूब का कोई बर्तन लेता हूं, ये है एक डेसीमीटर, ये 1 डेसीमीटर है, मतलब 10 सेंटीमीटर है, ये 1 डेसीमीटर है, हाइट भी 1 डेसीमीटर है, क्यूब ले लिया इसका। इसमें जो गैस का मास होगा वो 5.46 ग्राम होगा। डेंसिटी का मतलब यही तो होता है, मास पर यूनिट वॉल्यूम। एक डेसीमीटर क्यूब में मास 5.46 ग्राम है। टेम्परेचर प्रोवाइडेड कि हमने 27 डिग्री सेल्सियस रखा है, ये कंडीशन है पहले वाली। एंड एट 2 बार, इस स्थिति में जब प्रेशर, जब टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस था, वॉल्यूम 1 डेसीमीटर क्यूब था, तब इसका प्रेशर 2 बार था। What will be its density at STP? अगर मैं टेम्परेचर चेंज करके 0 डिग्री सेल्सियस कर देता हूं, प्रेशर 1 बार कर देता हूं, तब डेंसिटी कितनी हो जाएगी वॉल्यूम सेम रखते हुए। ये है हमारी इक्वेशन जो हमें करना है। एक वन डेसीमीटर क्यूब के वॉल्यूम को टू बार प्रेशर पर मास चेक किया मैंने 5.46 ग्राम था, यानी डेंसिटी 5.46 ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब सेम वॉल्यूम रखते हुए डेंसिटी कितनी हो जाएगी, यानी वन डेसीमीटर क्यूब में कितना मास आएगा। अब अगर प्रेशर मैं वन बार कर देता हूं, टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस से जीरो डिग्री सेल्सियस कर देता हूं, मतलब एसटीपी कर देता हूं, तो डेंसिटी का फॉर्मूला अप्लाई करो। डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, क्या पढ़ा रखा है हमने सारा, PV is equal to nRT. PV nRT से हमने क्या प्रूव किया था, एक mass over molar mass RT is equal to P pressure and V. Mass by volume जो होता है वो डेंसिटी होता है ये। इसके बदले मैं लिख देता हूं डी। क्या आ जाना चाहिए, D equal to P multiplied by V over RT. यानी क्या लिखना है मुझे, फॉर्मूला ये याद ही होना चाहिए direct. D is equal to PV, D is equal to क्या आ जाएगा, M multiplied by M multiplied by V। ये मैंने गलत लिख दिया यहाँ पर, M लिखना चाहिए था मुझे यहाँ, M multiplied by V, M multiplied by P and RT, ये डेंसिटी के बराबर लिखूंगा मैं। दैट मीन्स ये जो डेंसिटी का फॉर्मूला है ये आ गया मेरे पास, molar mass multiplied by pressure, gas constant, temperature. Equation one बनाता हूं मैं। डी वन गैस तो सेम है, मोलर मास तो सेम रहेगा, गैस कांस्टेंट सेम रहेगा, P one T one. Equation second, D two अगर अलग डेंसिटी होगी, कब होगी? टेम्परेचर एंड प्रेशर चेंज करने पर। गैस तो वही है, गैस थोड़ी चेंज की है, डेंसिटी ऑफ ए गैस। तो मोलर मास अगर CO2 का है तो CO2 का मोलर मास 44 कांस्टेंट रहेगा, तो मैं M का M लिखता हूं यहाँ, जो भी गैस है हमें पता ही नहीं है, R कांस्टेंट रहेगा। P2 T2। अब मैं क्या कर सकता हूं, equation 1 divided by equation 2, क्या आ जाएगा रिजल्ट? D1 over D2 क्या लिखा जाएगा, या 1 ओवर 2 लिख लो सिंपल करके। P1 over P2 directly proportional है P1 के P2 के, T के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, multiplied by T2 over T1। ये इक्वेशन हमारी बनी है जिससे हम क्वेश्चन को सॉल्व करें। D1 कितना गिवन है, शुरुआत की डेंसिटी 5.46 ये गिवन है। D2 निकालना है ना मुझे, ये तो पता करना है कितनी है। P1 शुरू का प्रेशर कितना था, शुरू का प्रेशर था हमारा 2 बार, ये वाला 2 बार प्रेशर। बाद का प्रेशर P1 कितना हो गया, P2 कितना हो गया, सॉरी 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर। 1 बार भी लिख सकते हैं, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 1 बार। अब क्या कर दूं मैं, टेम्परेचर पर आ जाता हूं। T1 शुरुआत का टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस था, 273 प्लस 27, कितना हो गया? 300 केल्विन। टी टू कितना हो जाएगा? टी टू हमारे पास है जीरो डिग्री सेल्सियस, मतलब दो सौ तिहत्तर प्लस जीरो, मतलब टू सेवेंटी थ्री केल्विन। अब मुझे डी टू फाइंड करना है। जब मैं यहां क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाता हूं क्या आएगा D two? This D two will be equal to this D two will be equal to five point four six. ये इधर आ गया P one two bar divided by two bar multiplied by T two two seventy three. ऊपर क्या आना चाहिए? ऊपर आ जाएगा ये यहां पी टू टी वन यानी three hundred multiplied by T one कितना आ गया? वन बार, नहीं सॉरी टी वन आ जाएगा ये थ्री हंड्रेड एंड पी टू आ जाएगा हमारा वन बार। ये नेट मिला करके रिजल्ट हमें देना पड़ेगा। अब आप इसे मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई कर लोगे तो रिजल्ट हमें मिल जाए। तो जो भी कैलकुलेशन हो करके आंसर आएगा वो हमारा यहाँ आंसर होगा डी टू, यानी बाद की डेंसिटी क्या होगी। आप इसे कैलकुलेट कर लो, जो भी आंसर होगा वो हमारा फाइनल आंसर। इस तरह से हम इसको कर सकते हैं फाइनलाइज। ये क्वेश्चन नंबर टेन मैंने कर दिया शुरू। इस क्वेश्चन नंबर टेन में हमारे पास 34.05 एम एल फॉस्फोरस है। देखो वॉल्यूम गिवन है फॉस्फोरस का, जो जो हम करते जा रहे हैं उस उसको दिमाग में पिक्चराइज करते रहो, तब जाकर के न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं। फॉस्फोरस जो होता है, जब हम थोड़ा सा एलिवेटेड टेम्परेचर पर उसे रखते हैं तो वेपोराइज हो जाता है, वेपर्स होते हैं। इसका वॉल्यूम है 34.05 एम एल। किसका? फॉस्फोरस का।
और ये हो गया वॉल्यूम, वेट 0.0625 ग्राम, टेम्परेचर काफी ज्यादा किया हुआ है 546, प्रेशर 1 बार। मोलर मास बताना है फास्फोरस का। देखो, सोचो इसको, ऐसे नहीं बता सकते कि फास्फोरस का एटॉमिक नंबर 15 और मास अगर किसी को याद है तो आपने बोल दिया मास कि 30 या 31 होता है फास्फोरस एटम का, लेकिन हमें फास्फोरस के मॉलिक्यूल का तो पता ही नहीं कि उसमें कितने एटम होते हैं। एक होता है, दो होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं, ये तो एटम का मास पता है, हमें फास्फोरस मॉलिक्यूल का मास बताना है। अब हम क्या करेंगे, मोलर मास कैलकुलेट करने के लिए हम सीधे सीधे क्या अप्लाई करें, हम अगर एसटीपी पर वॉल्यूम पता कर लें, एसटीपी पर एक मोल का मास होता है मोलर मास के बराबर। सोचो, एसटीपी पर ऐसे ही होता है, किसी भी गैस को मैंने 0 डिग्री सेल्सियस पर 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर रखा है, तो अगर उसका 1 मोल है तो कितना आना चाहिए, ये आ जाएगा मोलर मास के इक्वल मास जो आएगा इस। अब हमें यहाँ एसटीपी पर नहीं दिया है, हमें यहाँ किस पर गिवन है, अलग टेम्परेचर पर, टेम्परेचर हमारा अलग है, कितना है 546 डिग्री सेल्सियस, प्रेशर तो चलो हमारा ठीक है 1 बार ही हो गया, बराबर ही है प्रेशर, टेम्परेचर लेकिन अलग है। वॉल्यूम अगर मैं पता कर लूं किसी तरह से, वॉल्यूम यहां तो पता है मुझे 34.05 और इसका मास भी मुझे पता है, लेकिन अगर मैं ये टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस रखकर प्रेशर 1 बार रखकर यानी एसटीपी पर वॉल्यूम पता कर लूं, वॉल्यूम ही तो पता करना है, सेम मास का मास तो सेम ही रहेगा। ये अगर मैं पता कर लूं तो मुझे अगर सेम मास का वॉल्यूम इतने टेम्परेचर पर पता चल गया तो मैं मोलर मास के बराबर वॉल्यूम यानी 22.4 लीटर रख करके या 22.7 लीटर रख करके डिसाइड कर सकता हूं कि इतने वॉल्यूम का मास कितना होगा, यानी मोलर मास के बराबर होगा। तो दो इक्वेशन हमारी बन रही है, ये इसमें PV is equal to nRT यानी P1 V1 is equal to N RT1, equation number 1। Equation number 2 P2 V2, number of mole तो सेम रखने हैं मुझे, उसी को मैं अलग टेम्परेचर एंड प्रेशर पर मेजर कर रहा हूं, सेम गैस को RT डिफरेंट टेम्परेचर पर सेकंड, 1 डिवाइडेड बाय 2 क्या आ जाएगा, P1 V1 over T1 P2 V2 over T2। V2 मुझे फाइंड करना है, ये वॉल्यूम ही तो V2 will be equal to P1 V1 multiplied by T2 over T1 P2।
V2 पता चल गया मुझे इतने मास के लिए जो गिवन है मास 0.625 का मास, इतने मास का वॉल्यूम आ गया ये जो मैंने कैलकुलेट किया। एंड मोलर मास का वॉल्यूम तो मैं जानता हूं एसटीपी पर, क्योंकि एसटीपी पर ही ये वॉल्यूम मैंने मेजर किया। V2 कर लेते हैं पहले। P1 कितना है? वन, वन बार। वॉल्यूम वन कितना है? 34.05। टेम्परेचर टू कितना है? T2 कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा मेरे पास 273 केल्विन। T1 कितना है? 273 प्लस 546 कर लो इसे, ये 9 हो गया, 819 मल्टीप्लाइड बाय सेकंड प्रेशर कितना है? वन ही है। ये हम अगर कैलकुलेट कर लें तो हम वॉल्यूम बता सकते हैं। कर लेते हैं इसको कैलकुलेट। अगर हम इसको कर लेते हैं, कैलकुलेटर देख पा रहे हो स्क्रीन पर?
No sir.
No sir.
अच्छा, विजिबल नहीं होगा, कोई बात नहीं, मेरे पास है कैलकुलेटर, मैं कैलकुलेट कर रहा हूं, आप भी कर सकते हो और मुझे आंसर बता सकते हो। Point zero five two seventy three is equal to ये आ गया मेरा 11.3 अप्रोक्सीमेट मान लो, चलो 35 एम एल। अब ये वॉल्यूम जो है मेरे पास एसटीपी पर है, कितने ग्राम का? 0.0625 ग्राम का। मींस मैं क्या निकाल सकता हूं यहां से? यूनिटरी मेथड अगर आप अप्लाई करते हो तो आप कैलकुलेट कर सकते हो। That means 11.35 ml vapours have कितना वॉल्यूम, कितना मास? 0.0625। एक एमएल का कितना होगा? यूनिटरी लगा रहा हूं मैं मेथड, 0.0625 डिवाइडेड बाय 11.35। लेकिन हमें तो निकालना है 22.7 लीटर का, मींस 22.7 into ten to the raise three M L. M L चल रहा है ना, ये, ये एम एल की बात हो रही है, तो एम एल में लेना पड़ेगा मुझे। इससे मल्टीप्लाई कर दो, एक का पता है मुझे, इतने का निकालना है। 22.7 into ten to the raise three multiplied by 0.0625 divided by 11.35। ये जो भी हमारा आंसर आएगा ये मोलर मास होगा, क्योंकि ये 22.7 लीटर का मास है एसटीपी पर और वो मोलर मास के बराबर होता है। तो हम क्या चेक कर सकते हैं इसमें? मोलर मास हम बता सकते हैं इसका एसटीपी पर। कर लो कैलकुलेट, मैं कैलकुलेटर से कर रहा हूं, सामने ये आप लोग देख नहीं पा रहे हो कैलकुलेटर स्क्रीन पर, लेकिन मेरे पास ये कैलकुलेटर है, इसको सॉल्व करता हूं।
Two point seven into zero point six two five divided by 11.35 multiplied by 1000, approximately ये आ गया हमारा 125। ये मोलर मास होगा ग्राम। थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, सोच करके करने वाली बात है ये, थोड़ा सा ध्यान रख करके इसे सॉल्व करना। क्वेश्चन नंबर 11 है ये। Student forgot to add the reaction mixture to the round bottom flask at 27 degrees Celsius, but instead he or she placed flask on flame. लापरवाही कर दी इसने, गलती कर दी, रिएक्शन मिक्सचर भरा नहीं इसमें, फ्लास्क में, जो इसको फ्लास्क लेना था, इसमें केमिकल रिएक्शन कराने के लिए गैसेस फिल करनी थी, वो नहीं भरी इसने, कुछ नहीं भरा, जीरो। इसकी जगह पर इसने क्या किया, इसको फायर पर रख दिया, यहां पर फ्लेम पर रख दिया। क्या करेगी फ्लेम? टेम्परेचर बढ़ाएगी, गैस का वॉल्यूम बढ़ना शुरू हो जाएगा। ठीक है। After a lapse of time he realized his mistake and using a pyrometer. अब इसने टेम्परेचर चेक कर लिया थोड़े समय के बाद, टेम्परेचर पहले इनिशियली था 27 डिग्री सेल्सियस जब शुरुआत की इसने गड़बड़ की, जब गैस का अंदर जो कुछ तो भरा हुआ होगा, एयर होगी, उसका वॉल्यूम फ्लास्क के वॉल्यूम के बराबर होगा। उस टाइम पर टेम्परेचर 27 डिग्री था। इवन हमने इसको खोल भी रखा है, तो जो इस फ्लास्क का पूरा वॉल्यूम है वही वॉल्यूम गैस का है अंदर 27 डिग्री सेल्सियस पर। टेम्परेचर बढ़ा दिया, बढ़ाने पर कर दिया 477 गैस बाहर निकल के जाएगी, एक्सपेंड करेगी, चार्ल्स लॉ, टेम्परेचर बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। गैस निकल करके बाहर चली गई कुछ, what fraction of air would have been expelled out? कितना फ्रैक्शन, कितना प्रतिशत, कितना परसेंट, कितना फीसद बाहर चला गया। 100 मान लो इसे, वी मान लो, 1 मान लो, 25 मान लो, जो मर्जी है वो मान लो। Volume V, volume of flask let 100 था या वी था, एमएल सेंटीमीटर क्यूब या एमएल। टेम्परेचर इस टाइम जब वॉल्यूम ये था तब टेम्परेचर कितना था, 27 degree Celsius. At V volume temperature ये था। जब मैं टेम्परेचर टी वन है ये मान लो, टी टू बढ़ाकर कर दिया मैंने 27 से 477, 300 केल्विन से 273 किया, कितना हो गया ये 0, 14 और एक 15, 4 2 6 और एक 7 एम एल हो गया, सॉरी केल्विन हो गया। ये हो गया मेरे पास नया टेम्परेचर। कितना वॉल्यूम एक्सपेल होगा, जो वॉल्यूम बाद में रहा वो माइनस जो पहले था वो, कुछ तो रहेगा ही ना भाई इसमें। मान लो बाद में वॉल्यूम हो गया इसका 10 टाइम्स हो गया इसका, टेन वी हो गया सपोज करते हैं, तो टेन वी माइनस वी करना पड़ेगा मुझे। तो चार्ल्स लॉ अप्लाई हो रहा है। क्या कहता है Charles law? Temperature and volume, temperature जैसे जैसे हम बढ़ाते हैं वॉल्यूम क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। V is directly proportional T, equation 1, V2 directly proportional to T2, equation 2, 1 divided by 2।
V1 over V2 is equal to T1 over T2। क्या कह सकता हूं मैं? V1 over T1, ये लिख दो, ये लिख दो, ये सब चार्ल्स लॉ की तो फॉर्म्स हैं। V2 over T2। शुरू का वॉल्यूम क्या था? V मान रखा है हमने भाई, V1 की जगह V लिख दो। शुरू का टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस मतलब 300 kelvin is equal to V2। मुझे पता करना है कि V2 V1 से या V से किस तरह रिलेटेड है। नया टेम्परेचर 750 केल्विन, रेशो ही तो निकालना है। V2 कितना हो जाएगा? V मल्टीप्लाइड बाय ये आ जाएगा मेरे पास टोटल, गलत कर दिया <laughs> यस 2.5 आ जाएगा। यानी मैं कैलकुलेट कर सकता हूं इन टोटल, इसको फ्रैक्शन को निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, 2.5 multiplied by V will be equal to V2। नया वॉल्यूम जो हुआ है वो ये हुआ है, ढाई गुना ज्यादा हो गया। अगर ढाई गुना ज्यादा है तो निकल कितना गया वॉल्यूम, यानी एक्सपेल कितना हो गया, वॉल्यूम एक्सपेल्ड मान लो यहाँ 10 लीटर था, बाद में एक्सपेंड करने के बाद ये 25 लीटर हो गया, तो 10 लीटर तो अभी भी इसमें ही रहेगा अंदर, तो 25 माइनस 10 करना पड़ेगा मुझे, तो वही मैं यहाँ पर लिखूँगा, वॉल्यूम एक्सपेल्ड 2.5 V माइनस V पुराना वाला कितना बचा है, 2.5 वी में से एक वी घटा दिया, माइनस कर दिया, तो ये आ जाएगा 1.5 वी। इसका मतलब है हम यहाँ 1.5 फ्रैक्शन लिखेंगे, या फिर आप लिख सकते हो कि रेशो जो आ गया ये पुराना वाला और नया वाला जो रेशो मिला करके करोगे मींस फ्रैक्शन, क्योंकि हमसे ये पूछा है व्हाट फ्रैक्शन, अगर फ्रैक्शन की बात पूछी गई है तो फ्रैक्शन कैलकुलेट कर लोगे। 1.5 वी डिवाइडेड बाय पुराना कितना था 2.5 वी, ये आ जाएगा 3/5। यानी हम फाइनली आंसर ए फ्रैक्शन करेंगे कि 3/5 फ्रैक्शन इसका एक्सपेल आउट होगा। इतना वॉल्यूम ऐसा है जो एक्सपेल कर दिया गया, बाहर निकाल दिया गया, कुछ उसमें बचा भी रह जाएगा, उसको हटाने के बाद हमने ये किया। ठीक होगी बात भाई, इस तरह से सॉल्व किया जाना है। ये हमारा एक question. Calculate the temperature of 4 moles of gas occupying 5 decimeter cube at 3.32 bar. बहुत सीधा सा क्वेश्चन। हमें क्या करना है, डब्बा बनाना है सबसे पहले। 4 मोल गैस है, कोई भी गैस है, हमें नहीं पता कौन सी है। वॉल्यूम इसका 5 डेसीमीटर क्यूब है, बड़ा कम लग रहा है वॉल्यूम तो, प्रेशर काफी होगा बिल्कुल। 3.32 बार, 3 गुना है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, काफी ज्यादा है। अब ये कहा गया है कि ये कितने टेम्परेचर पर होगा, तो PV is equal to nRT लगना है, तो बड़ा सीधा सा क्वेश्चन है। PV nRT. T is equal to temperature हमें डिसाइड करना है, P multiplied by V, nR, pressure three two bar, 3.32 bar, volume 5 decimetre cube, decimetre cube में पर मोल है, बार है, ये भी चलेगा, ये भी चलेगा। एन कितना है? 4 मोल। आर कितना है? Kelvin minus one, mole minus one, cancel हो गया, डेसीमीटर क्यूब से, बार से बार कैंसिल, केल्विन माइनस वन ऊपर पहुंच जाएगा, वही हमें चाहिए भी था। कैलकुलेट करेंगे, आप लोग भी करो, मैं अपने कैलकुलेटर से कर रहा हूं। Three point three two divided by 4 divided by 0 point, पूरा पूरा 50 आ गया भाई, 50 केल्विन। ये है हमारा आंसर फाइनल इस क्वेश्चन का। तो ये क्वेश्चन मैं क्वेश्चन नंबर 16 है आई थिंक, ये बता रहा हूं आपको। पेलोड समझना पड़ेगा। पेलोड होता है डिफरेंस, लोडेड कोई भी व्हीकल है उसके लिए ये यूज किया जाता है। ये टर्म जो यूज किया जाता है मिसाइल्स वगैरह के लिए भी, जब उसमें हम ऐड कर देते हैं किसी जेट में मिसाइल लोड कर देते हैं, उसके बाद उसका वेट, उससे पहले वेट, उसका डिफरेंस। तो पेलोड जो बोला जाता है, यानी जो हमने बाद में उसमें ऐड किया। कोई बर्तन है सपोज करते हैं, हम कुछ सामान खरीदने गए, कुछ उसका पेमेंट दिया तो उसने इसमें लोड कर दिया। लोड करने के बाद जो वेट आया और जो पहले बर्तन का वेट था उसका डिफरेंस पे लोड, जिसके लिए हमने पे किया, सो कॉल्ड, ऐसा समझ लो आप। वेल, ये इन्होंने दे ही दिया यहाँ पर कि पे लोड क्या होता है। Calculate the payload when a balloon of radius 10 metre, fix है ये, एक बलून है 10 मीटर रेडियस का, मतलब वॉल्यूम निकालने के लिए बोल दिया, सीधी सी बात है, four by three pi R cube, इसका वॉल्यूम निकाल लिया मैंने, four by three twenty two point seven, R हो गया 10 metre, 10 multiplied by 10 multiplied by 10, ये हो गया volume of balloon. Mass 100 kilogram is filled with helium at 166 bar. तो वॉल्यूम जो हीलियम का हमने फिल किया वो हमें पता करना है। तो यहां पर calculate the payload when balloon of radius 10 is filled with helium. ठीक है, ये हमारे पास है, भरा हुआ ये हीलियम से, हीलियम भरी हुई है इसमें, और मास इसका 100 किलोग्राम और प्रेशर इसका 1.66 बार है, टेम्परेचर इसका 27 डिग्री सेल्सियस, एयर की डेंसिटी यहां पर गिवन, आर यहां पर हमें कांस्टेंट होता ही है, गिवन भी है। तो सबसे पहले हमने वॉल्यूम निकाल लिया इसका, तो ये वॉल्यूम किसका निकला, ये वॉल्यूम निकला जो फिल्ड गैस इसमें है यानी हीलियम है, इसका वॉल्यूम हमने निकाल लिया, means volume of H E at 1.66 bar pressure and at 27 degree Celsius. V of He मेरे पास है ये वाला four by three multiplied by four by three multiplied by twenty two point seven multiplied by one thousand. रुक जाओ एक मिनट, मैं इसको करता हूं calculate. Two multiplied by four multiplied by twenty one, ये अप्रोक्सीमेटली आ रहा है हमारा, कितना आया ये four one nine zero point five metre cube आ गया। अब हम क्या कर रहे हैं, हमें डेंसिटी गिवन है और हम इसका मास कर रहे हैं कैलकुलेट। हीलियम का मास अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो कितना आ जाएगा, ये टोटल तो 100 किलोग्राम की बात हो गई, लेकिन अकेले हीलियम का मास मुझे करना है इतने वॉल्यूम पर। ये वॉल्यूम आ गया हीलियम का, तो mass of helium PV is equal to nRT, mass over molar mass, W ये निकालना है मुझे, M multiplied by P multiplied by V over RT। Molar mass कितना है हीलियम का, 4 होता है, एटॉमिक नंबर 2 है।
फोर ग्राम है भाई, बाकी सारा कुछ चल रहा है किलोग्राम में। यहां हमने किलोग्राम रखा है ना, तो four divided by one thousand kilogram में बदल लिया मैंने मोलर मास हीलियम का, ये लिख दिया। Pressure 1.66 बार, वॉल्यूम हीलियम का ये निकाला था। ये वैल्यू रखनी है मुझे आर की। Bar decimetre cube per kelvin per mole multiplied by temperature 27 degree Celsius पर, मतलब 300 केल्विन पर। ये आ गया मेरा वेट ऑफ हीलियम। ये वेट ऑफ हीलियम अकेले हीलियम का है, जो पूरे बलून का मास होगा हीलियम समेत वो कितना होगा? जब यहां हीलियम भरा हमने इसमें तो कितना होगा? ये किलोग्राम में आया क्योंकि मैंने ये ग्राम की जगह पहले से किलोग्राम रख लिया था मोलर मास, तो किलोग्राम में आएगा ये जो भी आएगा। तो बलून इस मास समेत, हीलियम के मास समेत कितना आना चाहिए? हंड्रेड प्लस ये जो भी वेट आया है वो। इसके बाद हम क्या करेंगे? इसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे इस टोटल की, ये किलोग्राम में निकाल करके अब हम डेंसिटी के अकॉर्डिंग ये हमने जो निकाल लिया, मास निकाल लिया, तो अब इस हीलियम ने कितना रिप्लेस किया होगा एयर को, मैक्सिमम।
Mass of air that can be replaced by balloon. क्या होता है मास? मास के लिए हम क्या करेंगे? <coughs> डेंसिटी वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। क्या होता है? Mass over volume implies mass is equal to जो मास रिप्लेस किया गया डेंसिटी मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम। तो ये mass will be equal to क्या होगा? डेंसिटी कितनी है हमें गिवन है 1.2 हीलियम की केजी पर मीटर क्यूब। वॉल्यूम कितना है? ये वॉल्यूम था इसका 1, अभी हमने कैलकुलेट किया था यहाँ जो ये टोटल था वो था 4190.5। एक मिनट रुको, ये मैं करता हूँ कैलकुलेट, उसके बाद बताता हूँ। Four one nine zero five multiplied by one point two equal to five zero two eight six, five zero two eight.
किलोग्राम ए के मास। इसमें से हमें ये जो हमने टोटल किया था, यहाँ से ये वैल्यू आई थी, इसको हमने इसमें ऐड कर दिया था। इसमें हमें इसको, ये वैल्यू मैंने x मान ली, 100 प्लस डब्ल्यू इसको मान लिया मैंने x। इस वैल्यू से माइनस करना पड़ेगा। दैट मीन्स पेलोड के लिए मुझे क्या करना होगा, पेलोड इज इक्वल टू दिया भी है, जो मास ही आया 5028.6 माइनस ये जो वैल्यू आई है 100 प्लस ये वाला मास इसमें ऐड करके जो वैल्यू आई है ये हमें x माइनस करना पड़ेगा, तो हमारा पेलोड कैलकुलेट होगा। ये रहेगा तरीका इसको <coughs> सॉल्व करने का क्वेश्चन।